नमस्कार दोस्तों दोस्तों pcsacademy में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज हम लोग थर्ड पेपर का क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरीके से आप लोगों को इंट्रोडक्शन पार्ट, बॉडी पार्ट और आपका कंक्लूजन पार्ट में लिखना है, ठीक है। और दोस्तों जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आपको टाइम पर नोटिफिकेशन मिलती रहे, जिससे ठीक है <clears throat> सॉरी। और दोस्तों आप लोगों को मेरा कार्य अच्छा लगता है तो आप लोग लाइक और शेयर करना ना भूलें। शेयर आप लोग फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप जो भी आपके फ़ोन में है उसके माध्यम से कर सकते हैं, जिससे दूसरे लोगों को भी फ़ायदा मिल सके। तो आज का प्रश्न देखते हैं हम लोग, क्या कारण है कि हमारे देश में जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अत्यधिक सक्रियता है। और सेकंड पार्ट जो है, इस सक्रियता ने बायोफार्मा क्षेत्र को लाभ कैसे पहुंचाया है। तो इस प्रश्न का उत्तर आप लोगों को लिखना है और लिखकर मेरे इस व्हाट्सअप नंबर पर सेंड करना है। और उसके बाद मैं टेलीग्राम पर आप लोग चैनल है pcsacademy का, pcsacademy का चैनल है, तो उसको ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। उसी पर मैं आप लोगों को उत्तर देता हूं। तो वहां से आप लोग दूसरों के जो प्रश्न हैं उनके उत्तर भी आप लोग वहां से देख सकते हैं कि दूसरे लोगों ने लिखा कैसा है। तो ये देखना बहुत ही ज़रूरी है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो अब बात करते हैं क्या कारण है कि हमारे देश में जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अत्यधिक सक्रियता है। तो देखिए, जैव प्रौद्योगिकी जो है और एक सूचना प्रौद्योगिकी, इसको ये दोनों मिलाकर हम लोग बोला भी जाता है कि यह 21वीं सदी की तकनीकी है। ध्यान रखिएगा, 21वीं सदी की तकनीकी है। अब जैव प्रौद्योगिकी क्या होता है, एक बहुत ही उच्च अंतःविषय क्षेत्र है जो कि इसमें जीवों और जैविक प्रणालियों में हेल्थ केयर, दवा, कृषि, भोजन, फार्मास्यूटिकल, पर्यावरण को नियंत्रित को नियंत्रण को आगे बढ़ाने वाले उत्पादों का उत्पादों का उत्पादन किया जाता है और इंजीनियरिंग प्रौद्योगिकी के साथ में जैविक विज्ञान को जोड़ता है। सबसे बड़ी बात यही है, ठीक है। जैव प्रौद्योगिकी जो है जैविक प्रणालियों में ये सारी चीज़ें करता है, प्रोवाइड कराता है। और भारत में भारत में दोस्तों भारतीय जैव प्रौद्योगिकी जो है, जैव प्रौद्योगिकी का हिस्सा जो है वो विश्व के विश्व के जैव प्रौद्योगिकी के हिस्से का 2% है, ध्यान रखिएगा। और अगर एशिया प्रशांत महासागर में बात करते हैं, एशिया प्रशांत क्षेत्र में बात करते हैं, तो इसमें तीसरे नंबर पर आता है। अब देखिए, जैव प्रौद्योगिकी जो है वो सरकार ने और सरकार और सरकारी निजी दोनों टाइप की चीज़ों में, चाहे आपका निजी क्षेत्र हो वो चाहे सरकारी क्षेत्र हो, सभी को उसने लाभ पहुंचाया है। लाभ कैसे पहुंचाया है? इस टेक्नोलॉजी ने सभी चीज़ों को उन्नत किया है। ठीक है, तो इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। और ये जो हमारा देश है दोस्तों, देश में हमारे प्रतिभा की कमी नहीं है, वो चाहे सरकारी क्षेत्र हो या निजी क्षेत्र हो, सभी क्षेत्र में डिग्री प्राप्त करने वाले इच्छुक विद्यार्थी जो होते हैं उनके लिए अवसर प्रदान करता है। और भारत सरकार ने भी क्या है कि जो जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अनुसंधान एवं विकास को बढ़ाने के लिए सुविधाएँ भी प्रदान की हैं। ठीक है, तो हमारे देश में आर एन डी डिपार्टमेंट इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से पर्याप्त अवसर दिए गए हैं। और जो भारतीय जैव प्रौद्योगिकी है, इस क्षेत्र ने पिछले दो दशकों में वैश्विक रूप से काफ़ी ध्यान आकर्षित किया है। तो और भारत में सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि जेनरिक दवाइयाँ जो होती हैं वो भारत में बहुत सी ज़्यादा यूज़ की जाती हैं। तो इसमें भी इसने जैव प्रौद्योगिकी ने काफ़ी क्षमता निर्माण किया है और भारतीय कंपनियों को काफ़ी लाभ भी पहुंचाया है। तो इस तरीके से भारत में जैव प्रौद्योगिकी जो है अपेक्षाकृत बहुत ही ज़्यादा सक्रियता विद्यमान है। ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। अब बात आती है अगले पॉइंट की, फार्मास्यूटिकल जो है, फार्मास्यूटिकल का एक उपसमूह या भाग है, ठीक है, बायोफार्मा। ठीक है, अब ये बताना है कि आपको जैव प्रौद्योगिकी ने बायोफार्मा को किस प्रकार लाभ पहुंचाया है। ठीक है, जो सेकंड पार्ट है उसमें आप लोगों को ये बताना है। तो अगला पार्ट ये है कि जैव प्रौद्योगिकी जो है, इस सक्रियता ने बायोफार्मा जो क्षेत्र होता है उसको कैसे लाभ पहुंचाया। पहले पार्ट में आप लोगों को कुछ चीज़ें बतानी है और कुछ इसका डेटा भी आप लोग अलग से ऐड कर सकते हैं, कुछ चीज़ें अलग से ऐड कर सकते हैं। ठीक है, और साइंस से संबंधित अगर किसी के वक्तव्य हैं तो उनको भी आप लोग उसी से शुरुआत कर सकते हैं या केस स्टडी टाइप से भी स्टार्ट कर सकते हैं, जिससे आपको एक अच्छा उत्तर लिखने में आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा। अब देखिए, बायोफार्मा सेक्टर जो है, बायोफार्मा सेक्टर का अर्थ बस सिंपल वर्डों में समझिए कि जैविक तरीकों से दवा का निर्माण करना। जितनी भी दवाइयाँ होती, सबसे पहला जो इसका अनुप्रयोग है दवाओं का निर्माण करना। अब दवाओं के निर्माण में जैव प्रौद्योगिकी किस तरीके से सहायक है, किस कितनी किस तरीके से इसने हेल्प की है जाके, वो चाहे नैनो टेक्नोलॉजी हो या जेनेटिक्स इंजीनियरिंग हो, मतलब सारी चीज़ें आपकी हेल्प करती हैं आपके बायोफार्मा सेक्टर को। ठीक है, दवाइयों को किस तरीके से बनाया जाए। अब जैसे जेनेटिक्स प्रौद्योगिकी है, यह जैव प्रौद्योगिकी पर विनिर्माण प्रक्रिया नियंत्रण करती है, ध्यान रखिएगा।
अब जैव प्रौद्योगिकी का जो हिस्सा है, जैसे हमारे यहाँ जैव प्रौद्योगिकी नई दवाओं, जो दवाइयाँ होती हैं और जो उपकरण होते हैं उसके विकास पर भी यह बल देता है। ठीक है, अब विशेष रूप से क्या हो जाए, जेनेटिक्स के माध्यम से, प्रौद्योगिकियों के उपयोग के माध्यम से जैव प्रौद्योगिकी विनिर्माण प्रक्रिया जो है नियंत्रण करती है। ठीक है, और जिसमें होता क्या है कि जो संक्रामक रोगजनकों के माध्यम से प्रदूषण के जोखिम में भी महत्वपूर्ण कमी लाती है ये। ठीक है, जैव प्रौद्योगिकी क्या होता है कि नई दवाइयाँ, उपकरणों के विकास और उत्पादन की अनुमति बहुत अच्छी तरीके से प्रदान करता है। और जैसे कोई प्राइवेट कंपनी है या सरकारी कंपनी है तो उनको नई नई खोजों के लिए सरकार ने इसके तरफ भी एक अच्छा कदम उठाया है, अवसर प्रदान किए हैं कि किस तरीके से बायोफार्मा सेक्टर को और ऊंचाइयों पर ले जाया जाए, किस तरीके से जेनरिक दवाइयों को यूज़ किया जाए। तो इन सारी चीज़ों पे जो सरकार के रूल्स एंड रेगुलेशन हैं और जो कंपनियों को हैं, इन दोनों लोगों को एक साथ समन्वय बनाकर चीज़ों को चलना होगा। अब अगर ये चीज़ देखते हैं कि जैव प्रौद्योगिकी हमारे यहाँ बहुत अच्छी है, अगर आर एन डी डिपार्टमेंट अच्छा नहीं हुआ तो बायोफार्मा सेक्टर को अच्छी तरीके से उसको उपयोग नहीं लाया जा सकता, दवाइयों का, अच्छी अच्छी दवाइयों का निर्माण नहीं किया जा सकता। तो इन सब मामलों में आप लोगों को अच्छी तरीके से इस प्रश्न का उत्तर देना है और लाभ जो है, ठीक है, इन दोनों चीज़ों में, जैसे हमारे देश में जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अत्यधिक सक्रियता है, ये तो हमने बताई। अब दूसरा पार्ट, बायोफार्मा सेक्टर को कैसे लाभ पहुंचाया, ये भी हमने बताया। अब निष्कर्ष के रूप में आप लोगों को क्या बताना है कि ओवरऑल जो है जैव प्रौद्योगिकी किस टाइप में या किस तरीके से बायोफार्मा सेक्टर जो है उसको किस तरीके से लाभ पहुंचाया, तो उन्हीं चीज़ों को आपको निष्कर्ष के रूप में डालना है और 200 शब्दों में आप लोगों को लिखना है, ध्यान रखिएगा। चलिए अब स-, अब सेकंड नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है जो आपका जीएस फोर्थ पेपर का है। जीएस फोर्थ पेपर का यह प्रश्न है, प्रश्न संख्या 21 है। दो प्रश्न हम लोग डेली देखते हैं और इसको आप लोगों को 200 शब्दों में लिखना है, ध्यान रखिएगा 200 शब्दों में। अब इस प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न थोड़ा सा एथिक्स पेपर का है और थोड़ा सा लंबा है, इसको बहुत अच्छी तरीके से आप लोगों को समझना है किस तरीके से क्या चीज़ पूछी जा रही है। जो चीज़ पूछी जा रही है आप लोगों को उसी का जवाब अपने शब्दों में, अपने शब्दों में पिरोकर देना है। ठीक है, मान लीजिए आप भारत सरकार के एक ऐसे पर्वतीय घाटी में, एक भारत सरकार ने, भारत सरकार जो है एक ऐसी पर्वतीय घाटी में एक बांध का निर्माण कर रही है, करने के सोच रही है, जो कि जंगलों से घिरी है, जहाँ पे कुछ नरजाति समूह, समूह भी रहते हैं, जनजाति समूह भी रहते हैं।
और वहाँ पर क्या है, अप्रत्याशित घटनाओं से निपटने के लिए सरकार को कौन-कौन सी तर्कसंगत नीति का सहारा लेना चाहिए। तो अब देखिए, ये एक क्वेश्चन एक आईएएस अधिकारी या पीसीएस अधिकारी से पूछा जा रहा है कि ऐसा कोई वो आपका किसी भी पार्ट का भाग हो सकता है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में भी हो सकता है, कहीं ऐसे क्षेत्र का जो कि बिलोंग करता हो। तो यह प्रश्न है आपका दोस्तों, और इस प्रश्न को आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से एक केस स्टडी के फॉर्मेट में या कोई अच्छी लाइंस के फॉर्मेट में आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, जिस तरीके से आप लोग को ठीक लगता है। और देखिए, जो लोग पॉइंट्स में लिखते हैं, पॉइंट्स में या एरो मार्कर आप लोग प्लीज़ ना लिखा करें, क्योंकि पैराग्राफ्स में आप चीज़ों को लिखिए, शब्द चयन अच्छा रखिए और जो कीवर्ड हैं उनको आप लोग अंडरलाइन कर दीजिए, बस इतना कर सकते हैं, ठीक है। तीन चीज़ों को ध्यान रखिए कि जैसे फर्स्ट पार्ट में आप लोगों को जो प्रस्तावना पार्ट होता है, प्रस्तावना पार्ट में आप लोगों को एक कोटेशन डाल सकते हैं, केस स्टडी से स्टार्ट कर सकते हैं, शब्दों का चयन रखिए, छोटे-छोटे पैराग्राफ में लिखिए। लिखने के बाद जुड़ाव होना चाहिए, एक पैराग्राफ से दूसरे पैराग्राफ में जुड़ाव होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि पिछली वाली बात कुछ और थी, सेकंड वाली बात कुछ और है, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तीन कोटेशन आप लोगों को डालनी मस्ट होगी, ठीक है, आप लोगों को डालनी ही चाहिए किसी भी तरीके से, एक पहले पार्ट में, एक बीच में और एक कंक्लूजन में, तो आपका उत्तर बहुत ही अच्छी तरीके से अच्छा हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं जो हमारा प्रश्न था कि मान लीजिए भारत सरकार एक ऐसी पर्वतीय घाटी में एक बांध परियोजना निर्माण करने की सोच रही है जो कि जंगलों से घिरी है और जहां पर जनजातीय समूह रहते हैं। अप्रत्याशित घटनाओं से निपटने के लिए कौन-कौन से तर्कसंगत नीति का सहारा लेना पड़ेगा। तो यह प्रश्न था। अब यह प्रश्न जैसे आप अधिकारी बन जाते हैं, आप आई ए एस अधिकारी बन जाते हैं, तो बनने के बाद आपके सामने भी ऐसी समस्याएं खड़ी होंगी, तो आप से पहले ही पूछ लिया जा रहा है एग्ज़ाम या अधिकारी बनने से पहले ही कि आप उन समस्याओं से कैसे निपटेंगे, ठीक है। समस्याएं क्या हो सकती हैं वहाँ पर, देखिए अगर एक पर्वतीय घाटी है तो वहाँ पर एक बांध का निर्माण कर रही है तो वहाँ पर पर्यावरणीय समस्याएं उत्पन्न होंगी कि जैसे जो पर्यावरणीय समस्याएं हैं तो इसमें यह है कि पर्यावरणीय समस्याएं, पर्यावरणीय समस्याओं में आप लोगों को बहुत टाइप की समस्याएं होंगी कि जो जैव विविधता है, बायोडाइवर्सिटी है, तो वो वहाँ की ख़त्म होगी। वहाँ के जंगल में जो जीव जंतु, एक इन्वायरमेंट होता है, एक इकोलॉजिकल सिस्टम होता है, तो वो उसका विनाश होगा और वहाँ के जंगल समाप्त हो जाएंगे, ठीक है। और जो वहाँ पर वनस्पतियाँ होंगी वो सड़ सड़ कर ज़मीन पर गिरेंगी, ठीक है। तो वहाँ पर सड़ने से उसमें मीथेन गैस उत्सर्जित होगी, निकलेगी, तो उससे क्या होगा, आपका जो पर्यावरण है उसको नुकसान पहुंचेगा। ठीक है, दूसरी समस्या क्या होगी? दूसरी समस्या देख लेते हैं कि जो नृजातीय सम, समूह है, जैसे जो कोई जनजाति रहती है, तो वहाँ पर उन लोगों की आजीविका बाधित होगी, उनकी खुद की पहचान होगी, वो वहीं रहते हैं, वहीं से सांस्कृतिक रूप से जुड़े हुए हैं, वो कभी उस ज़मीन पर बांध या ऐसी कोई चीज़ें नहीं बनाना चाहेंगे। उन उनको भी एक समस्या उत्पन्न होगी कि कभी अगर कोई आपदा या कोई भी दिक्कत आती है तो उन लोगों को उनकी जान हानि का एक खतरा भी बना रहेगा, तो कभी भी ऐसा नहीं चाहेंगे। जनजातीय समूह हमेशा अपोज करेंगे कि ऐसा कोई बांध या ऐसी कोई चीज़ वहाँ उनके समुदाय और जो उनकी आजीविका है या उनका एक एनवायरनमेंट है उसको ख़राब करेगा। ठीक है, और एक सांस्कृतिक रूप से उनकी पहचान भी खराब होगी। तो ये एक चुनौतियाँ हैं। अगली चुनौती क्या है? आपदा प्रबंधन की, आपदा की चुनौती। तो इसमें क्या है, अब नहीं कहा जा सकता कि अगर भूकंप आ जाता है या भूस्खलन आ जाता है या उसी बांध जो बांध निर्माण करने का सोच रहे हैं तो उसी में दिक्कत आ जाए और बाढ़ आ जाए, तो उससे क्या होगा, वहाँ का पूरा का पूरा पारिस्थितिक तंत्र प्लस नृजातीय समूह सभी के सभी बर्बाद हो जाएंगे। तो ये बहुत बड़ी समस्या है। ठीक है, अब इन सब चीज़ों समस्याएं जो भी हैं तो इनका एक तार्किक रूप में एक सुझाव क्या हो सकता है, तो अब अगले पार्ट में आप लोगों को सुझाव देना है कि किस तरीके से आप लोगों को आप उनकी विश्वास में लेते हुए या उनके हित में किस तरीके से बांध का निर्माण भी करना है और आप लोगों आपको उस नृजातीय समूह और उस इन्वायरमेंट को भी सस्टेनेबल बनाना है, उसमें भी कोई प्रॉब्लम या समस्या नहीं आनी चाहिए। तो इस तरीके से अब आगे की बातों को देखेंगे कि सरकार तार्किक नीति सरकार की क्या हो सकती है, या आप सरकार के बिहाफ पे काम करेंगे, आप एक अधिकारी होंगे तो आपका निर्णय क्या होगा, आप किस तरीके से चीज़ों को देखेंगे। ठीक है, अब जैसे जो जनजातीय समूह है या नृजातीय समूह है तो उनके सबसे पहले तो आप उनको रहने की व्यवस्था बनाएंगे कि हाँ अगर हम यहाँ से हटाते हैं तो हम दूसरी जगह आपको कहाँ पुनर्वासित करेंगे, ठीक है, कहाँ रखेंगे। उनकी सांस्कृतिक पहचान में भी आप लोगों को उनको विश्वास दिलाना होगा कि आपकी सांस्कृतिक पहचान भी खराब नहीं होगी। ठीक है, और उनकी आजीविका का साधन भी आप लोगों को बताना होगा, आपको बताना होगा कि आपकी आजीविका भी खराब नहीं होगी, उसको भी हम हर तरीके से आपको एक रोज़गार के अवसर भी प्रदान करेंगे। तो ये चीज़ों को बताते हुए आप लोगों को जनजातीय जो समूह है जो वहाँ रहता है, सबसे पहले तो उसको कन्विंस करना होगा कि हाँ जो होने जा रहा है वो आपके भले के लिए है। सबसे बड़ी समस्या यही है, उस नृजातीय समूह ने आंदोलन कर दिया या उसने कोई दिक्कत सामने खड़ी करी तो फिर आप बांध नहीं बना सकते। ठीक है, तो सबसे पहले काम ये करना है, दोनों आप लोगों को बैलेंस चीज़ बतानी है कि हाँ बैलेंस क्या चीज़ हो सकती है। ठीक, नृजातीय विश्वास को आपको लेना है। अब अगला क्या है, पर्यावरणीय प्रभाव मूल्यांकन प्रक्रिया का जो है वो सही से पालन होना चाहिए। आप लोगों को मतलब बताना है कि जो पर्यावरण प्रभाव मूल्यांकन प्रक्रिया है उसका सही इम्प्लीमेंटेशन किया जाना चाहिए कि उससे कितना लाभ है बांध बनाने से और कितनी हानि है, इसका विश्लेषण होना चाहिए और उस विश्लेषण के आधार पर आपका बांध निर्माण हो, सॉरी, बांध निर्माण होना है या नहीं होना है, ये आपको देखना है, आगे डिसाइड करना है। ठीक है, आपदा प्रबंधन के लिए क्या करना है आप लोगों को कि आपदा पूर्व और आपदा के बाद की तैयारियाँ की जानी चाहिए। जैसे जो आपका डिजास्टर मैनेजमेंट होता है तो उसके तहत आपदा अगर कोई आनी है या आ जाए तो उससे पहले हमें कौन-कौन सी तैयारी करनी चाहिए, और अगर आपदा आ चुकी है तो उसके बाद कौन-कौन सी हमें बिल्कुल रेडी रहना चाहिए किसी भी आपदा से निपटने के लिए। वो किसी भी प्रकार की आपदा हो सकती है। और लास्ट में एक चीज़ बचती है कि वृक्षारोपण। जैसे आपने एक बांध बनाने के लिए वहाँ के जो इन्वायरमेंट सिस्टम है, वहाँ के पेड़ पौधे, वनस्पतियाँ, जीव जंतु, उन जो जीव जंतु होंगे उनको भी आप लोगों को क्या करना होगा कि उनको दूसरे स्थान पर शिफ्ट करना होगा। तो अब करना क्या होगा कि वहाँ के जो वृक्ष होंगे उनको तो आप नुकसान पहुँचाएंगे ना, तो जितना आप नुकसान पहुँचाएंगे उतने नुकसान की आपको भरपाई वृक्षारोपण के माध्यम से करनी होगी। ठीक है, तो ये एक अधिकारी के हिसाब से आपको सोचना है कि आप एक आई ए एस पी सी एस अधिकारी हैं और आपके सामने ये समस्या खड़ी हुई है, तो और क्या-क्या चीज़ें हम कर सकते हैं उन समूहों के लिए, या जो जनजातीय समूह है वहाँ का इन्वायरमेंट है, वहाँ की ज़मीन है, तो उन सब चीज़ों के लिए आप किस तरीके से बेहतर कर सकते हैं और एक तार्किक रूप से, क्योंकि देखिए बांध बनाने से बहुत सारे फ़ायदे होंगे, ऐसा तो नहीं है कि बांध बनाने से कोई नुकसान होगा, नुकसान भी देखा जा रहा है, लेकिन फ़ायदे भी देखने हमें कि हाँ हाँ हमें कितना फ़ायदा हो रहा है उसको बनाने से। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें। और लास्ट में आप लोगों को वृक्षारोपण, उसके स्थान पर जितने वृक्ष आपने बर्बाद किए या काटे, उसके एवज में आपको उतनी ही भूमि पर अलग जगह पर उतना ही वृक्षारोपण कराना होगा। ठीक है, और भी इसमें कई पॉइंट्स हो सकते हैं आप लोगों के दिमाग में, क्योंकि देखिए सबका दिमाग यूनिक काम करता है। प्रत्येक एक सिंगल व्यक्ति, एक सिंगल व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति, जो भी व्यक्ति सुन रहा है, उसका दिमाग अलग-अलग कार्य करता है। इसीलिए मैं आप सभी लोगों से बोलता हूँ कि आप लोग अपने शब्दों में लिखिए, क्योंकि जो चीज़ आएगी वो खुद की मौलिकता होगी, वो आपकी मौलिकता है। आप अच्छी तरीके से समझ को चीज़ें को लिखिए अपने शब्दों में पिरोकर। चीज़ें पॉइंट्स मैं दे रहा हूँ, कुछ पॉइंट्स आप भी अपनी तरफ से ऐड कर सकते हैं। और लास्ट में एक बढ़िया सा अच्छा सा एक कोट जरूर डाला करिए कंक्लूज़न में, ठीक है, निष्कर्ष में एक अच्छा निष्कर्ष जरूर होना चाहिए और एक अच्छी प्रस्तावना जो आपका इंट्रोडक्शन है वो होना बहुत ही ज़रूरी होता है, जिससे कि एग्जामिनर को सबसे पहले ही पता लग जाए कि हाँ, पहला ही प्रश्न और पहले ही प्रश्न के पहले ही प्रस्तावना में आपने क्या डाला है, क्या चीज़ें डाली हैं। जैसे मान लीजिए स्टार्टिंग में ही आपने उसको कुछ अच्छी लाइनें बता दी, या मूवी की भी लाइन हो सकती है, वो किसी गीत की लाइन हो सकती है जो उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग रेलेवेंट हो, तो वो चीज़ें एग्जामिनर को इम्प्रेस करती है, नई चीज़ें लगती है। चीज़ें वही हैं, लेकिन देखिए जो विनर होते हैं ना, जीतने वाले, जीतने वाले अलग कार्य कोई नहीं करते, ठीक है, वो कोई ऐसा न्यारा काम नहीं करते हैं, वो हर एक काम को नए तरीके से करते हैं, इसलिए जीतते हैं। और सबके तरीके अपने अपने अलग-अलग हैं, तो इतना ध्यान रखिए, आप सभी लोग जितने लोग सुन रहे हैं आप सभी यूनिक हैं और आप अपने अकॉर्डिंग काम करिए, किसी की कॉपी मत करिए। उससे क्या होगा, एग्जामिनर को लगेगा हाँ ये है बढ़िया, बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो ये चीज़ों का खास ख्याल रखिए, आपकी खुद की मौलिकता ही आपको मार्क्स दिलाएगी, आपका खुद का दिमाग, ठीक है। बाकी देखिए पॉइंट्स हैं, पॉइंट्स कहीं से भी आप देख सकते हैं, मैं भी बताता हूँ, इनको भी आप डाल लीजिए पूरे, और कुछ अपनी तरफ से भी ऐड कर सकते हैं। और एक बढ़िया से उत्तर में आप लोगों को सारी चीज़ों का समावेश करते हुए एक अच्छा सा उत्तर अपने शब्दों में पिरोना है, ठीक है। चलिए ठीक है, ये आज का दो प्रश्न है और दो प्रश्नों को आप लोगों को लिखना है, लिखकर मेरे व्हाट्सअप नंबर पर सेंड करना है। मैं आप लोगों को इन्हीं प्रश्नों को जो, जो भी आंसर आएंगे, ये आंसरों को मैं टेलीग्राम पर चैनल है pcsacademy का, तो उसी चैनल पर मैं डाल दूंगा, आप लोग वहां पर देख लीजिए दूसरों ने क्या लिखा है। आपको दूसरे के आइडियाज़ भी पता लगेंगे, कुछ अच्छे होंगे कुछ बुरे भी होंगे, तो आपको अच्छे चीज़ों को ग्रहण करना है, ठीक है। बुरी चीज़ें तो भाई सब में होती हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि कोई, कोई भी एक ऐसा सिंगल व्यक्ति दिखा दीजिए जिसके अंदर कोई बुराई ना हो, वो धीरे-धीरे ही सही होती है, एक साथ नहीं सही होती है। धीरे-धीरे एक एक कमी, एक एक कमी अगर डेली हम सही करते हैं तो आप खुद सोच के देखिए कि एक महीने दो महीने में कितनी अच्छी हम आंसर राइटिंग करने लगेंगे। तो इतना ख्याल रखिए, ठीक है। आंसर राइटिंग आप लोग प्लीज़ करते रहिए, डेली करिए, ठीक है। चलिए ठीक है, thank you सुनने के लिए।